तो हमस्कार दोस्तो मैं अनिल सम्मा एक बार फिर से आप लोगों के ही YouTube चैनल पर एक बार फिर से आप लोगों का वेल्कम करता हूं जैसे कि आप लोगों को पता है लास्ट क्लास में हम लोगों ने बात की थी एडवर्ब क्लॉज और आज हम लोग बात करने वाले हैं अजेक्टिव क्लॉज की तो रेडी हो आप लोग सभी कनेक्ट हो जाईए सभी और दोस्तों को कनेक्ट करिए ज़दा से ज़दबे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और हम लोग आज बात करें तो बात कर सकते हैं तरीके से अजेक्टिव क्लॉज बोलते हैं इसको दोस्तों इसी को हम लोग रिलेटिव क्लॉज भी बोलते हैं सेम क्लॉज एज नौन एज objective clause or relative clause हम लोग अगर बात करें इसकी definition की तो हम लोग definition लिख सकते हैं इसकी भई Yes कि हम लोगों का adjective clause क्या होगा तो हम लोग लिख सकते हैं adjective clause is a clause adjective clause is a clause which functions which functions as and जो adjective का function करेगा उसको हम लोग adjective clause बोलते हैं dear friends I hope that will be clear for you next अगर हम लोग बात करें तो adjective clause की बात करें इसी को हम लोग relative clause भी बोलते हैं it tells which one और what kind ये चो हम को reply देगा वो हम लोग ध्यान रखें it tells और it replies ये reply देगा भई reply किस चीज़ का देगा वो हम लोग याँ पर लिख लेते हैं it tells ये बताएगा ये हम लोगों को reply देगा किसके बारे में कि what kind what kind बात करें कौनसा कौं सी का ये reply देगा पूंसा कौं सी इस चीज़ का जो ये reply देगा हम लोगों के लिए कौंसा कौं सी का reply देगा एक पॉइंट और हम लोग इसका लिख सकते हैं कि जो अज़ेक्टिव खोग्स है तो अझाट्टिव लॉट्व ओल्मॉस्ट ऑल्मोस्ट ओल्मॉस्ट एल्मॉस्ट आलुवेज कम्स राइज अफ्टर ऑजेक्टिव लॉस्ट का लुग यह बात करें हम लोग ओल्मॉस्ट comes right after right comes right after the noun or a pronoun the noun or pronoun which used जो use हुए हैं उनके लिए हम लोग इसका use करेंगे दोस्तों छोटी सी बात हम लोग समझ ले तो हम लोगों का काम हो जाएगा आप लोग देख सकते हो कि मैं यहाँ पर बात कर रहा हूं कि adjective clause या relative clause adjective clause या relative clause की बात करूँ adjective clause वो clause होगा जो एक adjective का function करेगा अजेक्टिव की बात करूँ तो अजेक्टिव वो होता है अजेक्टिव की मैं बात करूँ अजेक्टिव वो है यह एक qualifier है क्या है दोस्तों कि क्वालिफायर है क्वालिटी बताएगा किसके बारे में प्वालिफायर औंश और प्रोनाउन का यह प्रोनाउन होता है उसको हम लोग बोलते हैं अजेक्टिव ठीक है एक्जाम्पल्स देखते हैं इसको समझते हैं कि इसका यूज कैसे किया जा सकता है तो एक मैं डाइग्राम एक टेबल में बनाता हूँ यहां पर हम लोग यूज करते हैं एक तो करते हैं को का एक दोस्तों हम लोग यूज करते हैं यहां पर विच का एक हम लोग यहां पर यूज करते हैं देट का तीनों को समझें तो अगर हम लोग बात करें अगर हम लोग यूज कर सब्जेक्टिफ फॉर्म में अगर हम लोग करेंगे यूज तो हम लोग इन में से यूज objective form में और बात करें हम लोग possession के रूप में possessive form में तो हूँ का object जो होगा वो होगा दोस्तों और इसका possession जो होगा वो होगा which बात करें हम लोग बिच की तो बिच का सुरी यहां पर बिच नहीं यहां पर हम लोग यूज करें तो whose का यूज होगा यहां पर किसका यूज करेंगे हम लोग whose का which है और यहां पर हम लोग यूज करेंगे विच और बात करें हम लोग possessive में तो or which का यूज करते हैं दोस्तों लोग बात करें हम लोग subjective form में यूज़ करें तो that, that और that तीनों में सेम आएगा ठीक है दोस्तों ये है हम लोगों की कुछ relative pronoun जिनकी हम लोग बात कर सकते हैं relative pronoun से related कंजन्सन है ये इनका हम लोग यूज़ करते हैं अजर बात करें हम लोग person के लिए तो person के लिए यूज़ करते हैं हम लोग हूगा बात करें हम लोग things के लिए तो things के लिए यूज़ करते हैं हम लोग एनिमल्स के लिए और परसन के लिए तीनों के लिए अगर हमको एक साथ यूज़ करना पड़ जाए तो दोस्तो हम लोग डैट का यूज़ भी कर सकते हैं कुछ प्रेस्टिक्शन से कुछ तरीके हैं कि कहां पर कैसे यूज़गा उनकी बात हम लोग आगे करते हैं हम लोगों तिंक्स के लिए यह बात करें हम लोग सभी के लिए हम लोग यूज़ कर रहें दैट का दैट का और दैट का आइओब डैट विली क्लियर आप लोग इसका एक बार इसक्रीन सॉट जरूर ले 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 और हम लोग बात करते हैं next कुछ examples की थाकि हम लोगों के लिए ये clear होता हुआ चला जाए दबॉई इस माइफ्रेंड एक्जाम में कैसा है कर वो भी हम लोग एक बार देख लेंगे जैसे मैं कि एक्जाम्पल लिखता हूं दबॉई इस माइफ्रेंड दा बॉई इस माइफ्रेंड दबॉई इस माइफ्रेंड दबॉई इस माइफ्रेंड यहां पर देदिया जाए आपको की बाई इसको आप कनेक्ट करें हूं के चुरूब कर सबसे ताल हम लोग बात करें तो अजैक्टिव कंजन सल sleeping can पूर्ण थ एजेक्टिव का ठीक है ना और एजेक्टिव जेस्ट नाउन या प्रो नाउन के जेस्ट बाद वे आएगा यह बात द्याद रखें हम लोग बात करें हुका यूज करना है तो आप लोग ध्यान रखें कि हम लोगों को क्या करना है कि हम लोगों को ही को या शी को हटाना है औ रूल है यह हम लोग उसका आंसर लिख पाएंगे क्या लिखें हम लोग दबॉई क्या लिखें हम लोग दबॉई क्या लिखें हम लोग दबॉई यह इसको अटा रहे हैं और इसके गूले रहे हम लोग तो लिख देंगे हम लोग दबॉई पूरा sentence अगला लिख देंगे हम लोग, who is in blue shirt, who is in blue shirt, जो यहां से रह गया, उसको यहां पर लिख देजे, is my friend, is my friend, दोस्तों, इस तरीके के questions, आप लोग उसे exam में बार बार पूछे जाते हैं, कुछ examples मैं खूब सारी examples लेकर काया हूँ, और उनकी हम लोग बात करेंगे, number first हम लोग solve कर चुके हैं, number second की हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं, जैसे कि I played with the kids, I played with the kids, वो example हैं, जो हम लोग कई सारी examples में, कई सारी exam में देख चुके हैं, आप connect करें इसको तब तक मैं करता हूँ, आपको इस तरीके का example दे दिया जाए, और आपको बोल दिया जाए, इस sentence को आप who से connect करिये, दे दिया जाए, और कह दिया जाए, इस sentence को आप who के साथ जोड़के एक simple sentence बना दीजिए, तो हम लोग कैसे बना पाएंगे, देखें, who का use हुआ है, दे के लिए, दे को हटाएंगे, और दे की जगह पर who लगा देंगे, तो आजाएंगे, I played with the kids, with the kids who were in the park, जहां हो रहा हैं, उसके just pass में ले जाते हैं, who, were, in the park, इस तरीके से हम लोग कुछ examples और लेंगे, ताकि आपको यह सारी सीजिए clear होती हुजाएं, प्रवड़्, जग प्र लीए, लीए, उसके सहहाँ, ठाकि दीके, वीए, ठीके सहहाँ, इसकू ग्रॉण प्रॉड्ण प्लाविख हैं, स्कूल डोस्तों इस तरीके का संटेंज्स है और आपको दिया गया है इस सेंटेंज्स आ अपकर करिए किससे हूं से तो डोस्तों डूरी स्टूडेंट्स हम भी ध्यान रखें हर को उटाएंगे और इस की ज़ Driven tape हम लोग she is the teacher she is the she is the teacher whom just pass me the link whom we so at school इसके पास में ही हम लोग इसको लिख देगे I know Rahul कुछ एक्जामपल और देखें हम लोग लोग बात कर सकते हैं I know Rahul I know Rahul you gave him your bike you you gave him your bike और क्या दिया किया है इस सेंटेंस को आप whose किस से करेक्ट करें आप लोग हम है ना तो whom के साथ में करेक्ट करें यानि की objective form लेनी है आपको किस तरीके से कर देंगे हम लोग इसी बें क्या हो जाएगा आए नू राहुल कैसे कर लेंगे हम लोग आए इसी फॉं में हम लोग समझें जहां पर यूज हो रहा है उसके जस्ट उसी के लिए हम लोग इसका यूज कर देते हैं उसी के साथ में हम लोग इसका यूज कर देते हैं let's move for some example और कुछ एक्जाम्पल है मेरे पास में इनको मैं लेकर क्या है या इनको में लोग लाओ perज्ड देप्यूक्र देप्वा लेकर में constता है या लेकर में स समय लेकर में लेकर लेकर को र सॉझ newspapers裡面 लेकर में लेकर को और को विए लेकर में स test作र और देप्यूड देप्योग एक सिस्टीजिंग इस्टेप्टिब और इस लिख रहा है तो आप लोग ज्यान रख ले इसको कनेक्ट करेंगे किस से किसमें करेंगे स्टुडेंट इसको चोनेक्ट करेंगे तो हम लोग इसका आंसर लिख सकते हैं, I like the teacher, whose teaching is effective, I like the teacher, क्योंकि teacher के लिए ही यूज हुआ है, इसके जस्ट पास में ले लेंगे, I like the teacher, his को उठा देंगे, whose teaching, whose teaching is effective, एक example और लेते हैं हम लोग, तो बात कर सकते हैं, पवन, is a teacher, पवन, is a teacher, his father, कलर थोड़ा गलत ले लिया कुई बात मी, his father, is a lecturer, is a lecturer, यहाँ पर थोड़ा उल्टा कर देते हैं, तो यहाँ पर हम लोग यूज कर देंगे, whose का, color उल्टा ले लिया भी, कोई बात नहीं, ठीक है, तो क्या हो दाएगा, पवन, whose father is a lecturer, पवन, whose father, is a lecturer, is a teacher, तो easy way मैं कर समझे हम लोग, तो यहाँ पर relative pronoun का यूज ज्यादा होगा, ठीक है ना, तो इस तरीके से examples पूछे जाते हैं, जैसे कि पवन के लिए use हुआ है, तो his को हटा करके, और इसको हम लोग पवन के बाद में ही लिख देंगे, और sentence को पूरे को इसके साथ में ही लिख देते हैं, तो ये चीजें हम लोगों को समझने हैं, ये चीजें हम लोगों को समझ में आनी चाहिए भई, और ये चीजें हम लोग समझने की कोशिस हम लोगों को करनी ही चाहिए, dear students, तो आप लोगों को ये बातें समझ में आनी चाहिए, और बात कर लेते हैं एक दो एक्जाम्पल और है भी जिनके हम लोग आँपर बात करेंगे एक लिखें एक एक लिखेंगे एक लोगी रहर खाय चीद्यचें है कि लिखेंगे इम लोग मेरेंगे attorneys क्रोंट sono्stellung एक्टिकल्या याउम्पल गॉम्ण मेरे ऐस जिखेंगे आप्रिक्ट्ट्राइए TS अब हम लोग बात करें कि यहां पर हम लोगों ने यूज किया है किसका वह दैट का यूज क्यों किया है दैट का यूज हम लोग करते हैं सभी के लिए सभी के मैं बात करूं आप लोगों से हम लोग बात कर सकते हैं इसका यूज हम लोग परसन के लिए भी करते हैं इसका यू करेंगे कब करेंगे इसके लिए नोट है कि तो आप लोग जरूर से नोट डाल करके जरूर लिखना कि अगर हम भी बात करें तो बात कर हम लोगों के पास में सब्जेक्टिर रूप में और है कि एवरीबडी कि एवरीवन नोवन नोबडी नोव नोवन एवरीवन नोवन नोबडी बात करें हम लोग और हम लोगों के पास में सुपरलेटिव डिगरी है क्या है सुपरलेटिव डिगरी है हम लोगों के पास में तो वहाँ पर हम लोग यूज करेंगे भई देट का ठीक है वहाँ पर हम लोग यूज किसका नहीं करेंगे वहाँ पर हम लोग वूज का यूज नहीं करेंगे वहाँ पर हम लोग विच का यूज नहीं करेंगे इनका यूज वहाँ पर नहीं होगा डियर स्टूडेंट ठीक है न हम लोग वहाँ पर उनका यूज ना करके हम लोग यूज करेंगे केवल और केवल बैट का अराम से समझें कि अगर हम लोगों के पास में सब्जक्ट के रूप में all everybody everyone no one nobody superlative degree दी हुई है तो हम लोग यूज करेंगे किसका डेट का किसका नहीं करेंगे हूज और हूम का यूज हम लोग बिलकुल भी नहीं करेंगे डियर स्टूडेंट तो यह बात आपको समझ में आजानी चाहिए आप लोग ने इस वीडियो लेक्सर को देख दोस्तों मैंने आपको ऐसा नहीं है एक भी कोई पॉइंटर नहीं होगा यो समझ में नहीं आएगा थैंक्स पर वोचिंग दा वीडियो लेक्चर डियर स्टूडेंट्स